Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि प्लाजो की कटिंग और Stitching कैसे करनी है। इसके लिए यहाँ पे मैंने रिक्वायर्ड फैब्रिक जो लिया है टू मीटर का फैब्रिक लिया है, रियॉन का फैब्रिक है। और फैब्रिक जो है उसकी लेंथ मैं आपको दिखाई देती हूँ, या इसे अर्ज जिसे बोलते हैं। तो देखिए फोर्टी थ्री लेंथ है इस फैब्रिक की, फोर्टी थ्री लेंथ का फैब्रिक है। फैब्रिक अभी डबल फोल्ड में है और ये जो है फोल्डेड साइड है। फैब्रिक देखिए एक और दो ऐसे डबल फोल्ड में है। अब हमें इसे और एक बार फोल्ड कर लेना है। तो अब हमें क्या करना है, देखिए लंबाई वाली साइड से ये जो है बंद वाली साइड है, इसे और एक बार हमें फोल्ड कर लेना है ऐसे। जितनी भी आपकी हिप है उसे डिवाइडेड बाय फोर करके उसमें आपको थ्री इंच जो है लूजिंग देना है। इस स्केल की हेल्प से हमें ऊपर से हाफ इंच पर एक लाइन जो है ड्रॉ कर लेनी है। सबसे पहले यहाँ से जो भी हमारा फैब्रिक है तिरछा होगा अगर तो वो निकल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लाइन जो है ड्रॉ कर ली है। अब देखिए यहाँ से इंच टेप को रखना है और टोटल लेंथ मेजर कर लेनी है। आपकी जितनी भी लेंथ है प्लाजो की वो लेंथ आपको यहाँ से लेनी है। तो यहाँ पे प्लाजो जो है, ये जो फैब्रिक है रियॉन का फैब्रिक है। प्लाजो यहाँ पे मैं रेडी रखूंगी फोर्टी टू इंच की और यहाँ पे फोर्टी थ्री इंच का फैब्रिक है। देखिए ये जो एक इंच है नीचे की साइड से फोल्ड करने के लिए रखेंगे। तो एज it is पूरी लेंथ जो है मैं फैब्रिक की ले लूंगी। यहाँ पे ये फैब्रिक फोर फोल्ड में है, मेरी वाली बाजू बंद है और सामने वाली साइड जो है ओपन है यहाँ पे देखिए। और जो साइड से हमारा फैब्रिक बचेगा उसमें से हमारी बेल्ट जो है वो निकल जाएगी। तो अब हमें क्या करना है, देखिए ये जो लाइन हमने हाफ इंच की ड्रॉ की है वहां पे हिप का मेजरमेंट लेना है। हिप आपका जो भी है उसे डिवाइडेड बाय फोर कर लीजिए। तो हिप है forty four inches divided by four करके सबसे पहले मार्क करेंगे इलेवन इंचेस पर। ये जो है फिटिंग वाला मेजरमेंट है। अब इसमें हमें इलेवन प्लस हमें इसमें से कितनी लूजिंग देनी है, तो इलेवन इंच यहाँ पे है, प्लस हमें इसमें देनी है टू पॉइंट फाइव इंच की लूजिंग, जो कि इस पार्ट में टू पॉइंट फाइव इंच, ऐसे हमारी चारों जो लेयर है उसमें टू पॉइंट फाइव इंच की लेयर जो है लूजिंग एज आ जाएगी। टू पॉइंट फाइव इंच इसमें लूजिंग दे दी है। अब हमें क्या करना है, जो ओपन वाला पार्ट है वहां से सीधे नीचे हमें आसन का मेजरमेंट लेना है। आसन का मेजरमेंट कैसे लेना है, जो भी आपका हिप है उसे डिवाइडेड बाय थ्री कर लीजिए। यहाँ पे हिप का फोर्थ पार्ट लेना है, आसन के लिए हिप का जो है थर्ड पार्ट लेना है हमें। तो देखिए फोर्टी फोर डिवाइडेड बाय थ्री करने के बाद यहाँ पे लगभग हमारा जो मेजरमेंट आ रहा है वो चौदह से साढ़े चौदह इंच आ रहा है टोटल। तो देखिए हमें क्या करना है, ऊपर दो इंच की बेल्ट जो है ऐड कर लेनी है हमें इसमें। तो दो इंच इंच टेप को ऊपर रखेंगे और यहाँ पे मार्क करेंगे हम साढ़े चौदह इंच पर। देखिए ऐसे। तो ये हो गया हमारा आसन का मेजरमेंट और ये लाइन आगे एक्सटेंड कर लेनी है ऐसे।
अब ये जो लाइन है, देखिए ऐसे, इसे सीधा हमें मिला लेना है आसन वाले क्रच एरिया से। देखिए यहाँ से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ली है। अब यहाँ पे देना है आसन के लिए हमें गोलाई देनी है। तो देखिए यहाँ से मैंने 2.5 इंच आगे लिया है। 2.5 इंच आगे तक लेना चाहिए इस साइज में, बड़ों की साइज में, और बच्चों की साइज है तो आप दो इंच तक ले सकते हो, दो से आधा इंच तक आप इस पार्ट को आगे ले सकते हो। तो देखिए यहाँ पे राउंड शेप जो है ड्रॉ कर लिया है मैंने हल्के से। तो ये हो गए आसन की मार्किंग हमारी। अब देखिए ये जो है बॉटम वाला पार्ट है, बॉटम वाले पार्ट के ऊपर आपको जितनी भी यहाँ पे आपको जितना भी घेरा चाहिए उतना आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मैं 14.5 इंच लगभग हाँ 14 इंच तक मैं इसमें घेर जो है ले लूंगी। तो 14 इंच पर सबसे पहले एक मार्क कर लूंगी मैं ऐसे। अब देखिए प्लाजो हमें रेडी रखनी है 42 इंच की, हमें 42 इंच की रेडी रखनी है। तो देखिए इसमें हमारी बेल्ट जो है ऐड हो जाएगी। तो लगभग 43 इंच का ये फैब्रिक है, इसमें से हमें जो बॉटम है बेल्ट छोड़ के 40 इंच की जो है प्लाजो रेडी कर लेनी है। तो इतना जो है ये बॉटम फोल्ड हो जाएगा हमारा। अब ये जो ये जो कॉर्नर है, ये जो पॉइंट है, इसे हमें आसन में तिरछा मिला देना है। आसन वाले पार्ट से इसे तिरछा मिला लेना है। तो देखिए स्केल की हेल्प से हम इसे तिरछा मिलाएंगे। जैसे इंच टेप रखा है क्रॉस में, वैसे इस मार्क को हमें क्रॉस में मिला लेना है। तो देखिए इंच टेप की हेल्प से या फिर आप स्केल की हेल्प से भी ऐसी लाइन जो है क्रॉस में ड्रॉ कर सकते हो। ये जो लाइन है हमने ड्रॉ कर ली है क्रॉस में। अब एज it is इस पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो देखिए सबसे पहले आसन वाले पार्ट की कटिंग करेंगे और इसकी साइड से कटिंग करेंगे। जैसे मार्किंग हमने की थी उसी के अकॉर्डिंग कटिंग कर ली है। अब इन दोनों पार्ट को हमें ओपन कर लेना है। तो देखिए इसे ओपन करेंगे तो ये हो गई हमारी प्लाजो की कटिंग। अब देखिए यहाँ पे सीधी साइड और उल्टी साइड देखनी है। सबसे पहले जब भी हम फैब्रिक रखेंगे तो उल्टी साइड ही फैब्रिक रखेंगे। तो देखिए ये दोनों जो साइड है वो सीधी साइड है यहाँ पे। तो दोनों मेन फैब्रिक जो है आमने सामने रखे हैं और ये जो है उल्टी साइड है, नीचे वाली साइड भी जो है उल्टी साइड है। अब हमें क्या करना है, तो देखिए ये जो दोनों आसन वाले पार्ट है उसे हाफ इंच, लगभग हाफ इंच का डिफरेंस देते हुए ऐसे जैसे मैं यहाँ पे मार्किंग कर रही हूँ उसी के अकॉर्डिंग हमें स्टिच कर लेने हैं दोनों आसन वाले पार्ट। देखिए ये मार्किंग हो गया, उसी के अकॉर्डिंग दोनों आसन वाले पार्ट हम स्टिच कर लेंगे सबसे पहले। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे दोनों आसन वाले पार्ट जो है हमने सिल लिए हैं। अब इस प्लाजो को हमें कैसे कर लेना है, देखिए सेंटर की साइड से ऐसे पकड़ते हुए ऐसे रखेंगे तो दोनों लेग वाले पार्ट जो है सेपरेटली हो जाएंगे। सेंटर से सेंटर मिला लीजिए आसन का अच्छे से।
देखिए अब ये जो दोनों लेग वाले पार्ट से वो सेपरेट हो गए। यहाँ पे यहाँ पे जो है आसन जो है मिला लिया है। अब हमें ये जो आसन वाला पार्ट छोड़ते हुए जो दोनों लेग के पार्ट है उसे स्टिच कर लेना है। ऐसे आसन से आसन मिला लीजिए, फिर स्टिच कर लीजिए। उसके बाद देखिए ये जो बॉटम है, जितनी भी हमने यहाँ पे मार्जिन रखी है तो दो इंच की लगभग मार्जिन है। हाफ इंच ऐसे फोल्ड करेंगे और और एक बार ऐसे अंदर की साइड डबल फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे। ऐसे ही दोनों बॉटम हमें रेडी कर लेने हैं डबल फोल्ड करते हुए। बेल्ट जॉइन कर ली है, दो पार्ट्स में है बेल्ट, तो इसे जॉइन कर लिया है। अब देखिए बेल्ट का मेजरमेंट अच्छे से ले लीजिए यहाँ से और जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसे कट कर लीजिए। देखिए इसे कट करते हुए पूरी बेल्ट जो है हमें इसमें देखिए इस साइड से भी बेल्ट ज्वाइन कर लेंगे। अब देखिए बेल्ट का जो सेंटर है, बेल्ट का सेंटर, बेल्ट का मेन फैब्रिक, प्लाजो का मेन फैब्रिक, दोनों मेन फैब्रिक आमने सामने रखते हुए सबसे पहले पूरी बेल्ट जो है ऐसे स्टिच करेंगे पूरे राउंड में। बेल्ट जो है एक साइड से हमने अटैच कर ली है, आप देख सकते हो इसे कितनी अच्छी फिनिशिंग आ चुकी है। और ऊपर से जो ये हिस्सा है बेल्ट का, इसे भी हमने हाफ इंच जो है फोल्ड कर लिया है। अब देखिए इस ये जो बेल्ट है ये हमें सिंपली ऐसे अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है, सेंटर से सेंटर मैच करते हुए। और ये जो अंदर वाली सिलाई है इसे भी अंदर की साइड लेंगे। ये जो सिलाई है ये बेल्ट के अंदर जानी चाहिए, ऐसे स्टिच करेंगे। सिर्फ कौन से भी साइड से आपको चार इंच जो पार्ट है इतना तीन से चार इंच ओपन रखेंगे, वहां से इलास्टिक जो है वो हमें इंसर्ट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, बेल्ट जो है पूरे प्लाजो में हमने बेल्ट अटैच कर लिया है और देखिए सिर्फ इतना जो पार्ट है ये ओपन रखा है बेल्ट का। अब इसमें से हमें इलास्टिक जो है इंसर्ट कर लेना है। आपका जो भी इलास्टिक है आपको यहाँ से इसे इंसर्ट कर लेना है ऐसे पूरे राउंड में। इलास्टिक कैसे इंसर्ट करना है, आपकी जो भी कमर है उससे आपको चार से पाँच इंच इलास्टिक जो है कम लेना है। फ्रेंड्स यहाँ पे इलास्टिक जो है प्लाजो में हमने इंसर्ट कर दिया है और यहाँ पे प्लाजो हमारी बन के रेडी हो चुकी है। सो फ्रेंड्स कैसा लगा आज का हमारा वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नीचे दिए गए हुए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ये जो है प्लाजो की कुर्ती है, प्लाजो और कुर्ती का सेट है ये।